तो गाइस आज हमारे FREE FIRE के अंदर आया है एक न्यू रूल एज वेरिफिकेशन का। और अगर आप यहाँ पे अपना एज गलत बताते हो तो आपका आईडी बैन हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा। यहाँ पर देख लो साफ साफ लिखा हुआ है, अगर आप फॉल्सली आंसरिंग करते हो, फॉल्स आंसर देते हो तो आपका अकाउंट रिमूव हो सकता है। यहाँ पर देखो रिमूवल लिखा हुआ है, इसीलिए यहाँ पे आपको अपना एज गलत नहीं बताना है, नहीं तो आपका आईडी बैन हो सकता है। अगर आप 18 प्लस हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सिंपली यहाँ पर 18 एबव पे क्लिक कर देना और कुछ नहीं करना है, आपका काम हो गया। बट अगर आप 18 प्लस नहीं हो तो आपको क्या करना है, चलो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्लिक करना है बिलो 18 पे। उसके बाद में यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा नंबर वेरिफिकेशन का। आपको अपने पेरेंट्स का नंबर डालकर यहाँ पर वेरिफिकेशन करना है। आपके मम्मी या पापा या फिर बड़े भैया या बड़ी दीदी, किसी का भी आप नंबर यहाँ पर डाल के वेरिफिकेशन कर सकते हो। और हाँ, मुझे पता है आपके खुराफाती दिमाग में ये आइडिया जरूर से आया होगा कि मैं अपने फ्रेंड का नंबर डाल देता हूँ या अपना ही नंबर डाल देता हूँ, उससे क्या ही फर्क पड़ेगा, करने को क्या ही पता चलेगा। तो कैसे देखो, इस पे मैं बोलूंगा कि ऐसा मत करना, क्योंकि यार ये गवर्नमेंट का रूल है, फॉलो कर लो यार। इतने दिनों बाद FREE FIRE india आया है, उस पर भी तुम लोग ऐसा करो तो कैसे चलेगा यार। जो भी है रूल फॉलो कर लो, क्या है कुछ ज्यादा कुछ नहीं है, बस अपने पेरेंट्स का नंबर यहाँ पे डालना है और उस नंबर पे कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे डालना है। जैसे यहाँ पर मैंने अपने भैया का नंबर डाला, क्योंकि मैं भी 18 प्लस नहीं हूँ, मैं 17 का हूँ, अगले साल जाके 18 प्लस हूँ मैं, तो इसलिए अभी मैंने कर लिया वेरिफिकेशन। सिंपली बस भैया का नंबर डाला और यहाँ पर देखो मेरे भैया के फोन में ओटीपी आ गया। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है code for Free Fire India mobile registration. तो यहाँ पर मैंने जो कोड था डाल दिया और काम खत्म हो गया। ज्यादा कुछ नहीं, बस कोड डालना है। उसके बाद में यहाँ पर इस तरीके से एक पॉपअप आएगा और ये जो पॉपअप है ना गाइस, यहाँ पर क्या लिखा है पता है, यहाँ पर गरेना बोल रहा है कि FREE FIRE एक वर्चुअल वर्ल्ड है, रियल वर्ल्ड नहीं है। तो अगर आप यहाँ पर गेम के अंदर जाके मर जाते हो, आपको कोई बंदा मार देता तो आप सच में नहीं मरे हो, बस गेम में मरे हो, फिर से आप रिस्पॉन हो सकते हो, फिर से गेम स्टार्ट कर सकते हो। तो इसलिए टेंशन मत लेना, एकदम सीरियस होकर मत खेलना गेम गेम को गेम की तरह खेलना, ठीक है। ऐसा मैं नहीं बोला, गरेना बोला यहाँ पर इस पॉपअप में। और ये पॉपअप शायद हमेशा शो होता ही रहेगा जब आप गेम ओपन करोगे, क्योंकि शायद ये रूल होगा गवर्नमेंट का। जब गवर्नमेंट ने परमिशन दिया होगा FREE FIRE india का, तो ऐसा बोला होगा कि आपको ऐसा नोटिफिकेशन शो करना है, क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे वगैरह होते हैं, छोटे छोटे बच्चे, उनको लगता है कि भाई मैं यहाँ मर गया, मैं अब क्या करूंगा, तो इससे बहुत दिक्कत हो जाता है, बच्चे जो है बहुत गलत कदम उठा देते हैं। इसलिए यहाँ पर ये पॉपअप यहाँ पर शो हो रहा है। और हाँ, कोई तिगड़म मत लगाना, कोई खुराफाती दिमाग मत लगाना, जो रूल है उसे फॉलो करना, नंबर वेरिफिकेशन कर लेना अगर आप 18 प्लस नहीं हो। ज्यादा हार नहीं है, बहुत ही सिंपल सा स्टेप है, नंबर बस नंबर डालना है, ओटीपी आएगा नंबर पर, उसको यहाँ पर डाल देना। तो कर लेना, गवर्नमेंट के रूल को फॉलो कर लेना, नहीं तो अगर आप ऐसा करोगे, तिगड़म लगाओगे, फिर पता नहीं FREE FIRE india भी बैन हो जाएगा इसी चक्कर में, ठीक है। तो इसलिए भाई अपना गेम इतने दिनों के बाद आया, थोड़ा इज्जत कर लो, ठीक है, गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो कर लो, ठीक है। तो चलो गाइस, बहुत हो गया, बहुत ज्ञान दे दिया आज की वीडियो में, बस इतने था। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।